जेन दोस्तों सौगत आपका चनल दगड़ाफोजी पर दोस्तों आज इस वीडियो पर बात करूंगा हमारे ससी जीडी में जो बरती हो रखके है जो की 2004 के बाद जो बरती हो रखके है उन लोगों को 20 साल बाद पैंशन कितने मिलेगा तो सिंपल फंडा है एकदम आप लोग आसानी से समझ जाओगे बहुत ही सिंपल बाशा में समझाओगा पूरा वीडियो को एकदम लाश तक देखेगा दोस्तों और वीडियो को समझने की कोशिश करूँगा एकदम सरल से सरल बाशा में समझने की कोशिश करूँगा आप लो और भी बहुत सारे जो बरती हो रहे हैं इसमें पेंशन कितना मिलागा 20 साल बाद जो कि Central Government का नोकरी बीस साल के बाद आपको Pension कितना मिलेगा NPS के आदार पर आप लोग जानते हो कि 2004 के बाद जो भी बरती हुआ है Central Government का नौकरी मिला है उन सब को NPS के आदार पर pension देगा यानि कि New Pension Scheme के आदार पर pension देगा आप बोल सकते हो National Pension Scheme के आदार पर इससे पहले 2004 से पहले लोग को OPS के आदार पर देता है और Old Pension Scheme इसको बोलते हैं अभी OPS जान लेते हैं क्या है और NPS जान लेते क्या है पूरा बिशे में बात करूँगा ठीक है और बात करूँगा कि 20 साल बाद मेरे को या फिर आपको pension कितना मिल जगता है वीडियो को पूरा लास तक देखे हैं दोस्तों और बहुत ही important वीडियो है दोस्तों आप लोग के लिए क्योंकि 20 साल बाद हम लोग को जानना है कि मेरे को pension कितना मिल गा NPS के आदर पर बहुत सर ऐसे news आप लोग देखे होंगे कि OPS लागू करो आप लोग जानते हो के दिल्ली में कुछ दिन पहले कुछ महिना पहले जो है बहुत बड़ा एक मीटिंग हुआ था उस मीटिंग में बहुत लोग आये थे और डिमान रखे थे के हमारे पेरेमेलिटरी फोर्सिस को जो है OPS के आदर पर pension देने के लिए दिल्ली हाइगोट ने अलान कर दिया जारी कर दिया कि इस पेरेमेलिटरी फोर्सिस से आदर में आता है श्रस्रस्त्रव बल में आता है तो उनको OPS के आदर पर pension देना चाहिए Central Government को भी बोल दिया था कि इनको जो है पेरेमेलिटरी फोर्सिस को OPS के आदर पर pension मिलना चाहिए लेकिन Central Government क्या क्या कि इनको इस अपेल को सुप्रिम कोट तक ले गया सुप्रिम कोट में यह जिका दाखिल किया अभी सुप्रिम कोट से जब तक कोई आदेश नहीं आता है हम बोल नहीं सकते कि हम लोग को OPS लागू होगा कि नहीं हमारे पेरेमेलिटरी फोर्सिस को फिर भी हम लोग अभी NPS के आदर पर यह भी मिलेगा pension तो देख लेते हैं कितना बनेगा इसमें OPS में क्या मिलता है OPS जो है आपको जब नकुरी मिल जाता है तो आपका खुद कर डिशन रहता है कि आप OPS में कितना कटोती करवाओगे जैसे कि आपके यह दि salary रहता है 40,000 रुपे तो आप आराम से आप application में लिखके बोल सकते हूँ कि हाँ मैं 5,000 रुपे कटवाना चाहता हूँ ने तो 7% interest आपको देगा और OPS के अधर पर आप जब 20 साल के बाद retirement जाते हो तो आपका जो जमा हुआ राशी है उसका तो मिले गए उसका 7% interest के साथ मिलेगा आपको एक कलिन राशी हो गया अभी pension भी देगा pension कितना देगा उस 20 साल के बाद last मेहना का जो आपका basic salary है basic salary आप मान लिजे 40,000 रुपे तो basic salary का आदा आपको मिलेगा pension के तोर पे मतलब आपका जमा हुआ राशी प्लास interest के तोर पे तो देगा ही देगा एक अट्टा और आपका last मेहना का basic salary का आदा आपके हर मेहने pension के तोर पे मिलेगा आप जो 20 साल के बाद नौकी छोरेंगे अभी बात करते हैं NPS के अधर पे किया मिलेगा NPS में system यह है कि आपका जो salary है उसका basic का और DA का basic plus DA का 10% आप से काट लिया जाएगा ठीक है उसका उसमें जो है आपका मर्जी नहीं चलेगा आपका basic plus DA का 10% अप से deduct होगा और सरकार भी इसमें contribution देगा सरकार भी 14% आपको देगा basic plus DA का अभी बात कर लेते हैं किसी मेरे दोस्त का जब नौक्री लगता है अभी आपका basic कितना होगा 21,700 यानि कि जो basic salary का 46% हम लोगो DA मिलता है तो आप हिसाब लगा लिजिए 21,700 का 46% कितना हैगा approximately मान लेता होगे 9,000 सम्तिंग तो 21,700 प्लस 9,000 आपका total मान लिजिए 30,000 अभी उस 30,000 का 10% आपको डिड़ाक कर लिया जागे यानि कि 3,000 रुपे आप contribute करेंगे NPS account में और उस 30,000 का 14% सरकार देगा तो 14% 30,000 का कितना होगा मान लिजिए 3,500 ऐसा कुछ या फिर 4,000 हमान लिजिए तो जिनका आप फर्स्ट लॉक्री लगता है 21,700 आपके basic होगा है और DA आपका मिला के आपसे 10% deduct कर लिए जाएगा तो आपका 3,500 बनता है तो 21,700 आपके basic और 9,000 रुपे आपका DA तो total 30,000 का 10% आपसे काट लिए जाएगा तो कितना बनेगा 3,000 रुपे 30,000 का 10% 3,000 रुपे और 30,000 का इस सरकार देगा 14% यानि कि 14% तो 3,500 या फिर 4,000 मान लिजिए तो 4,000 और सरकार देगा 4,000 और आपसे काट लिए गया है 3,000 टोटल 7,000 के करीब आपके NPS के एकाउन में एड होता रहेगा हर मैना ऐसे क्या होता है system wise अभी देखिए 6 मैना बाद आपका DA बरेगा 3% और हर साल जो है दो बार 2 बार DA बरता है 3% 3% करके और एक बार आपका basic salary बरता है अब ये नहीं कि हर साल जो है आपसे हर मैना जो आपसे सिर्फ 7,000 ही काटेगा नहीं हर 6 मैने के बाद उस और कुछ बढ़ेगा एक साल के बाद और बढ़ेगा ऐसे NPS एकाउंड में बरते जाएगा बरते जाएगा और पैसा जमा होते जाएगा उस NPS एकाउंड में अभी सिस्टम क्या है इसका NPS में जमा होगा राशी है वो राशी कुछ company में चला दाते है share market में चला दाते है जैसे की SBI mutual fund हो गया UTI mutual fund हो गया LIC का mutual fund हो गया HDFC का हो गया इसमें आपका पैसा invest होता है आप अराम से अपना प्रान नंबर और पासवार्ट डाल के आप देख सकते हैं आपका पैसा कहा invest हो रहा है और कितना percentage आस तक मिल रहा है इसका बाद ये जो पैसा invest हो रहा है mutual fund में वो पैसा अगले 20 साल तक इसस जमा होते रहेगा 20 साल बाद उस समय market कैसा रहेगा पता नहीं सकते लेकिन आप मान के चलिए कि 10 से 12 परसंट तो interest मिलेगा मिलेगा तो उस समय आपका यदी मान लीजिए 20 लाक या फिर मान लीजिए 30 लाक आपका NPS एकॉन में जमा हुआ तो 30 लाक आपका जो मूलदन जमा हुआ सरकार का पैसा और आपका पैसा लेके टोटल 30 लाक आपका जमा हुआ अभी उस 30 लाक का मान लीजिए 10 परसंट इंटरेस्ट अभी मार लिज ये 30 लाक इंटू 10 इसके बाद percentage में मार लिज ये calculator में तो आप देख सकतो उतना बनेगा आपका राशी अभी उतने का 60 परसेंट जो है 20 साल के बाद यह नहीं कि 30 लाक ही आपको दे दिया जाएगा नहीं भाई कि NPS में आपका जमावा राशी का इंटरेस्ट को लेके उस राशी का 60 परसेंट आपको मिलेगा एक गट्टा और 40 परसेंट जो है वह शेयर मार्केट में लगा रहेगा और उससे आपको पैंशन मिलेगा ठीक है अब यह आप अंदाजा लगा सकते हो 30 लाक का 60 परसेंट 18 लाक या फिर 20 लाक ही मान लीजिए यह तो 20 लाक आपको 81 मिल जाएगा वीज साल बाद अपांदाजा लगा सकते हो 20 साल बाद 20 लाक का कितना वेलो होगा इसी आई स्ट एग्जम Impfner के तौर पर आपको बोल रहा हूं में हो सकते और भी ज़्यादा हो सकते हैं और कम भी हो सकते हैंस्ट एक्जांपल आपको देरा हूँ और 20 साल के बाद आपको 20 लग मिलेगा पillarस आपका वो जो 10 लग बचा हुआ है उस 10 लग का आपको मंतली पेंशन मिलेगा उप्यस में क्या होता था आपका लास्ट अलर क्या आदा मिल जाता था लेकिन एंप्यस में इसा नहीं है एंप्यस में आपका जमावा राशी का जो परसंदिस मिलता है शेयर मार्केट की इस आप से वो उसका 60% आपको दे दिया जाएगा और 40% का जो पैसा रहेगा उसमें से आपको पेंशन हर मेंना दिया जाएगा तो इन पेस में यहीं सिस्टेम कि अ